नमस्कार, capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। UP में जब भी कोई एनकाउंटर होता है तो विपक्षी दल उसे फर्जी करार देते हैं। सबसे पहले सपा मुखिया अखिलेश यादव ढोल पीटने लगते हैं, लेकिन ऐसे में सवाल है, क्या योगी सरकार से पहले UP में कोई एनकाउंटर नहीं हुआ? तो इस सवाल का जवाब मैं आपको बताऊंगी। बताऊंगी किसकी सरकार में कितने एनकाउंटर हुए, बताऊंगी कि किसकी सरकार में किसका एनकाउंटर हुआ, बताऊंगी एनकाउंटर में कितने अपराधी मारे गए। तो चलिए शुरू करते हैं। विवादों में एनकाउंटर एक्शन, CM Yogi को घेर रहे विपक्षी, किसके राज में ज्यादा एनकाउंटर? Bahraich हिंसा की आग आज तक ठंडी नहीं हुई, इलाके में अभी भी लोगों में दहशत है। पुलिस मामले में एक के बाद एक एक्शन ले रही है, कई लोगों को हिरासत में लिया गया है, कई आरोपियों की तलाश जारी है। इसी बीच हिंसा के चार दिन बाद योगी की पुलिस ने दो आरोपियों का हाफ एनकाउंटर किया। दोनों आरोपी के नाम मोहम्मद सरफराज और मोहम्मद तालीम है। इनमें से सरफराज वही है जिसने राम गोपाल मिश्रा की गोली मारकर हत्या की थी। वहीं जैसे ही एनकाउंटर की खबर सामने आई, विपक्षी समाजवादी पार्टी और Congress ने योगी सरकार को निशाने पर लिया। वहीं अखिलेश यादव ने निशाना साधते हुए कहा कि यह एनकाउंटर नहीं, हत्याएं हो रही है। वहीं Congress प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि योगी सरकार हमेशा से फर्जी एनकाउंटर करती रही है। हालांकि इन सब के बीच ये सवाल उठ रहा है कि आखिर UP में किसकी सरकार में कितने एनकाउंटर हुए हैं, जिनमें अपराधियों को मौत की नींद सुला दिया गया है। एनकाउंटर के बाद UP में सियासत तेज है। सत्ता पक्ष से बेहतर कानून व्यवस्था का परिचायक बता रहा है, तो वहीं विपक्ष पुलिस की नाकामी करार दे रहा है। हालांकि जो राजनीतिक पार्टी एनकाउंटर का विरोध करती रहती है, एनकाउंटर को हत्या करार देती है, एनकाउंटर को फर्जी या नकली बता देती है, क्या उनकी पार्टी की सरकार में कोई एनकाउंटर नहीं हुए? तब क्या अपराधी अपराध करते थे और पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी थी? क्या तब पुलिस को गोली चलाने की कोई परमिशन नहीं थी? लेकिन जब बीती सरकारों के आंकड़े निकाले गए तो पता चला कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबकी सरकार में पुलिस एनकाउंटर हुए हैं, बस किसी के आंकड़े थोड़े ज्यादा हैं तो किसी के थोड़े कम हैं। UP में एनकाउंटर का पुराना इतिहास रहा है। आपको बता दें कि पुलिस एनकाउंटर दो तरह के होते हैं, पहला हाफ और दूसरा फुल एनकाउंटर। हाफ एनकाउंटर में आरोपी के पैर या हाथ में गोली लगने से उसे घायल किया जाता है, जबकि फुल एनकाउंटर में अपराधियों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ता है। बीते बीस सालों में सभी सरकारों में फुल और हाफ एनकाउंटर दोनों ही हुए हैं।
आंकड़ों के मुताबिक उत्तर प्रदेश में 2002 से लेकर 2024 यानी कि अब तक 1010 अपराधी एनकाउंटर में मारे जा चुके हैं। हर सरकार में हुए एनकाउंटर, किसकी सरकार रही नंबर वन? नजर अगर पहले की सरकार के आंकड़ों पर डाले तो, तो मुलायम सिंह यादव सरकार के कार्यकाल 29 अगस्त 2003 से लेकर 13 मई 2007 तक 499 अपराधी एनकाउंटर में मारे गए। वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती की 13 मई 2007 से 14 मार्च 2012 वाली सरकार में दो सौ इकसठ अपराधी मारे गए। सपा प्रमुख अखिलेश यादव की 15 मई 2012 से 19 मार्च 2017 वाली सरकार में 40 अपराधी एनकाउंटर में मारे गए। वहीं CM Yogi की सरकार में एनकाउंटर के आंकड़े लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। योगी सरकार में 19 मार्च 2017 से अब तक 210 यानी कि 2024 अब तक 210 अपराधी एनकाउंटर में मारे जा चुके हैं। और सबसे हैरान करने वाले आंकड़े मुलायम सिंह यादव सरकार के हैं, यानी कि मुलायम सिंह यादव की 4 साल की सरकार में 499 अपराधियों को पुलिस ने मारा था। अभी तक के आंकड़ों के मुताबिक सबसे ज्यादा एनकाउंटर इसी की सरकार में हुए, मुलायम सिंह यादव की सरकार में हुए। योगी सरकार के साढ़े सात साल के मुकाबले उनके 4 साल के कार्यकाल में दोगुने से ज्यादा एनकाउंटर किए गए। वहीं दूसरे नंबर पर मायावती की सरकार रही। 5 साल की सरकार में 261 अपराधी मुठभेड़ में मारे गए थे। वहीं सबसे कम अखिलेश यादव की सरकार में 40 अपराधी ढेर हुए थे। Yogi Adityanath की पहली सरकार 2017 से 2022 के बीच में पुलिस ने एनकाउंटर कर 19,908 अपराधियों को पकड़ा था। इस दौरान 3,664 अपराधी जख्मी हुए, जबकि अखिलेश यादव सरकार में एनकाउंटर के जरिए ग्यारह हजार नौ सौ तिरसठ अपराधी गिरफ्तार हुए। इस दौरान दो सौ बयासी लोग घायल हुए। पुलिस ने इस प्रक्रिया को ऑपरेशन गड़ा और फिर हाफ एनकाउंटर नाम दिया। एनकाउंटर के दौरान योगी सरकार में 1242 पुलिसकर्मी जख्मी हुए, घायल हुए, तो वहीं अखिलेश यादव सरकार में घायल पुलिसकर्मियों का आंकड़ा 150 है। योगी सरकार ने 13 पुलिसकर्मी एनकाउंटर में शहीद हुए, जबकि अखिलेश यादव की सरकार में 8 पुलिसकर्मी शहीद हुए। इसी तरह मायावती के राज में 8 और मुलायम सिंह सरकार में 11 पुलिसकर्मी शहीद हुए। यानी 2002 से लेकर 2022 तक 20 साल में 40 जवान शहीद हुए हैं। CM Yogi की जीरो टॉलरेंस नीति का असर, उत्तर प्रदेश जल्द बनेगा उत्तम प्रदेश। योगी सरकार उत्तर प्रदेश में जीरो टॉलरेंस नीति के तहत अपराध और अपराधियों की कमर तोड़ रही है। UP में योगी राज के 7 सालों में बारह हजार नौ सौ चौसठ पुलिस मुठभेड़ की गई, जिसमें पुलिस ने जहां एक तरफ सीधा मुकाबला करते हुए अब तक 210 बदमाशों को ढेर किया, इसी के साथ देश भर में अपराधियों को ठिकाने लगाने में उत्तर प्रदेश के एसटीएफ ज्यादा एक्टिव नजर आती है। ये हम नहीं, ये कहना है गृह मंत्रालय के आंकड़ों का। बात अगर योगी सरकार के पिछले पांच साल 2017 से 2022 की करें तो UP देश का दूसरा ऐसा राज्य था जहां सबसे ज्यादा एनकाउंटर हुए थे। इनमें से 117 अपराधियों की एसटीएफ की गोली लगने के बाद मौत हुई थी। जहां UP में एनकाउंटर सत्ता के लिए संजीवनी भी साबित हुआ है। कई ऐसे मौके सामने आए जब एनकाउंटर से सत्तारूढ़ पार्टी को सीधा सियासी फायदा हुआ। तो चलिए एनकाउंटर और उससे हुए सियासी फायदे को डिटेल में जानते हैं। UP में हुआ पहला एनकाउंटर, मुख्यमंत्री ने ली राहत की सांस। उत्तर प्रदेश में पहला बड़ा एनकाउंटर श्री प्रकाश शुक्ला का हुआ। गोरखपुर के मूल निवासी शुक्ला की गिनती उन दिनों UP के सबसे बड़े अपराधियों में होती थी। कहा जाता है कि उस वक्त शुक्ला जिसे मारने की सुपारी लेता था उसे मार ही देता था। ऐसी ही एक दिन शुक्ला ने UP के तत्कालीन मुख्यमंत्री कल्याण सिंह को मारने की सुपारी ले ली। इंटेलिजेंस ने इसकी इनपुट मिलने के बाद कल्याण सिंह हरकत में आए और आनन फानन में UP पुलिस के तेज तर्रार आईपीएस अफसर अजय राज शर्मा के नेतृत्व में एसटीएफ बनाने की घोषणा कर दी। UP में पहली बार पुलिस के भीतर स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया था। एसटीएफ को उस वक्त सभी आधुनिक मुहैया उपलब्ध कराए गए। शुक्ला को जब इस बात की भनक लगी तो वो काफी सतर्क रहने लगा। हालांकि पुलिस और शुक्ला की छुपन छुपाई ज्यादा दिनों तक नहीं चल पाई। 28 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को शुक्ला का सामना एसटीएफ के अधिकारियों से हो गया। गाजियाबाद के पास दोनों के बीच मुठभेड़ शुरू हो गई और आखिर में श्री प्रकाश शुक्ला मारा गया। शुक्ला के मारे जाने के बाद मुख्यमंत्री कल्याण सिंह ने राहत की सांस ली। ददुआ ठोकिया का एनकाउंटर, मायावती को मिला सियासी फायदा। 2007 में पूर्ण बहुमत के साथ मायावती UP की सत्ता में आई। सत्ता में आते ही मायावती ने उस वक्त के खूंखार डकैत ददुआ ठोकिया को निशाने पर लिया। दोनों को निशाने पर लेने की दो वजह थी। कहा जाता है कि ददुआ ठोकिया आंतरिक तौर पर मुलायम सिंह की पार्टी के लिए काम करते थे। दूसरी वजह मायावती की क्राइम को लेकर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी थी। मायावती ने ददुआ ठोकिया के खिलाफ सारे घोड़े एक साथ खोल दिए। मुख्यमंत्री से आदेश मिलने के बाद एसटीएफ ने ददुआ ठोकिया को खोजना शुरू कर दिया। ददुआ ठोकिया का ठिकाना UP और एमपी के चंबल में था। लंबी जद्दोजहद के बाद पहले ददुआ और फिर ठोकिया एसटीएफ के एनकाउंटर में मारा गया। इस एनकाउंटर को बीएसपी सुप्रीमो ने जमकर भुनाया। फिर 2008 में मध्य प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए। मायावती की पार्टी ने चंबल में से मुद्दा बनाया। बीएसपी को एमपी की सात सीटों पर जीत मिली। 2003 में पार्टी को सिर्फ दो सीटों पर जीतें मिली थी। 2009 के लोकसभा चुनाव में भी बीएसपी बुंदेलखंड की एक सीट जीतने में कामयाब रही। विकास दुबे का एनकाउंटर, बीजेपी को सीधा फायदा। जुलाई 2020 में UP पुलिस के जवानों पर हमला करने वाला विकास दुबे मुठभेड़ में मारा गया। विकास का मामला दो वजहों से सुर्खियों में था। एक तो विकास सियासी तौर पर सक्रिय था और कानपुर के इलाके में उसका सिक्का चलता था। दूसरा, विकास दुबे ने अपने घर पर आए पुलिसकर्मियों की हत्या कर दी थी। विकास के एनकाउंटर ने UP की सियासी सरगर्मी बढ़ा दी। इस एनकाउंटर के दो साल बाद UP में विधानसभा के चुनाव हुए। इस चुनाव में कानपुर जोन की 27 में से 22 सीटों पर बीजेपी को जीत मिली। 2017 में यहां की 20 पर ही बीजेपी को जीत मिली थी। कानपुर जोन में बीजेपी की सीटों की संख्या में तब बढ़ोतरी हुई जब पूरे UP की संख्या में गिरावट देखी गई। इसके अलावा झांसी के पास अप्रैल 2003 में पुलिस को असद के लोकेशन के बारे में पता चला। पुलिस जब अरशद को पकड़ने जाती है तो मुठभेड़ शुरू हो जाती है। इस मुठभेड़ में अतीक अहमद का बेटा असद मारा जाता है। असद के मुठभेड़ के कुछ दिन बाद अतीक और उसके भाई की भी हत्या हो जाती है। UP के फुलपुर में अतीक का सियासी दबदबा रहा। फुलपुर से अतीक सांसद भी रहे। 2024 के चुनाव में प्रयागराज और उसके आसपास की कौशाम्बी और प्रतापगढ़ में बीजेपी बुरी तरह से हार जाती है, लेकिन फुलपुर में पार्टी को जीत मिलती है। तो UP में एनकाउंटर का इतिहास बहुत पुराना है और जो इस एनकाउंटर पर सवाल उठाते हैं उन लोगों ने भी इसका पूरा सियासी फायदा खूब उठाया है। इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।